नमस्कार दोस्तों, gharelu khabar चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप लोग, यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोगों को बताएंगे कि वर्ष 2020 में जितिया व्रत कब है, जिसे जीवित्पुत्रिका व्रत भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में आस्था रखने वाली महिलाओं के लिए विशेष महत्व रखता है जितिया व्रत। इसी के बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगी, साथ ही मैं इसकी तिथि बताऊंगी, दिनांक बताऊंगी, कैसे मनाते हैं, किस कामना के लिए जितिया का व्रत रखा जाता है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी मैं दूंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करेंगे। तो हिंदू कैलेंडर के अनुसार जितिया या जिसे जीवित्पुत्रिका व्रत कहा जाता है, वो व्रत आश्विन माह के कृष्ण पक्ष की सप्तमी से नवमी तक मनाया जाता है। यह व्रत संतान की मंगल कामना के लिए किया जाता है। महिलाएं अपने बच्चों की लंबी उम्र और उसकी रक्षा के लिए इस निर्जला व्रत को करती है। यह व्रत पूरे तीन दिन तक चलता है। व्रत के दूसरे दिन व्रत रखने वाली महिला पूरे दिन और पूरी रात जल की एक बूंद भी ग्रहण नहीं करती। यह व्रत उत्तर भारत, विशेषकर उत्तर प्रदेश और बिहार में प्रचलित है। पड़ोसी देश नेपाल में भी महिलाएं बढ़ चढ़कर इस व्रत को करती है। जैसा कि मैंने बताया कि जितिया व्रत तीन दिनों का होता है। पहला दिन जिसे नहाय खाए कहते हैं, इस दिन महिलाएं नहाने के बाद शुद्ध शाकाहारी भोजन करती है। दूसरे दिन खुर जितिया कहा जाता है। यही व्रत का विशेष व मुख्य दिन होता है। यही जितिया का मुख्य दिन होता है जो कि अष्टमी को पड़ता है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रहती है, यहाँ तक कि रात को पानी तक भी नहीं पीती। तीसरा दिन पारण कहलाता है। इस दिन व्रत का पारण किया जाता है। व्रत के पारण में झोर, भात, नोनी का साग और मुख्य रूप से मड़ुआ की लिट्टी खाई जाती है। जितिया व्रत का अगर कहा जाए कि मुख्य भोजन क्या है तो वो मड़ुआ का लिट्टी है। बिना मड़ुआ की लिट्टी और नोनी साग के जितिया व्रत पूर्ण नहीं होता है। इसलिए कहीं ना कहीं से नोनी का साग और मड़ुआ का मड़ुआ जिसे रागी का आटा बोला जाता है, उसका इंतज़ाम कर लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो दोस्तों वर्ष 2020 में जितिया व्रत, जीवित्पुत्रिका व्रत कब है, पारण का शुभ मुहूर्त क्या है, ये संपूर्ण जानकारी मैं स्क्रीन पे दे रही हूँ, आप ध्यान से देख लेंगे। तो आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आज की वीडियो आपको बहुत बहुत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.